तिवाहे गुरुजियों, सोरठ महला पहला कार्तिजा, एक ओँकार सत्गुर्परसाद, जां तिस पावां तद ही गावां, तां गावे का फल पावां, गावे का फल होई, जां आप पे देवैस होई, मान मेरे गुर बचनी निद पाई, तां ते सच महें रहया समाई, रहाओ, गुर साखी अंतर जागी, तां चंचल मत त्यागी, गुर साखी का उजियारा, तां मिट्या सगल सन अंध्यारा, गुर चरनी मन लगा, तां जम का मारग पागा, पैविच निर्पाव पाया, तां सह जै कै कर्याया, पनत नानक भुजय को बीचारी, इस जग में कर्णी सारी, कर्णी कीरत होई, जाया पे मिल्या सोई, इकुंकार सत नाम करता पुरख, निर्पाव निर्वेर, अकाल मुरत, आजुनी तैभंगर, परसाद जप, आद सच, जुगाद सच, हैपी सच, नानक होसी पी सच, इकुंकार सत नाम करता पुरख, निर्पाव निर्वेर, अकाल मुरत, आजुनी तैभंगर, परसाद जप, आद सच, जुगाद सच, हैपी सच, नानक होसी पी सच, इकुंकार सत नाम करता पुरख, निर्पाव निर्वेर, अकाल मुरत, आजुनी तैभंगर, परसाद जप, आद सच, जुगाद सच, हैपी सच, नानक होसी पी सच, श्री सत्गुरु महराज जी के, किर्पा, दया, मेहर के, सारी संगत, शर्धा प्रेम से बूलो, सत नाम श्रीवाहि, सत नाम श्रीवाहि, ये हुकम, शबद, आद गुरु, जगत गुरु, श्री गुरुनानक देव महराज जी के, पवित्तर मुकारबिंद से, पवित्तर रसना से, पवित्तर हिर्दे से, पवित्तर अति-पवित्तर हिर्दे इस्थत, परमात्मा की जोद से बक्षिश्च हुआ है, परमात्मा, जब भी, अगतों को मिलते हैं, तो नाम के माध्यम से, शबद के माध्यम से, भगती के माध्यम से ही मिलते हैं, खुद परमात्मा कह रही हैं, नावे अंदर हों वसां, नाव वसे मन आये, परमात्मा कहते हैं के नाम के अंदर मैं बसता हूं, नाम के अंदर मैं रहता हूं, ऐसा नाम जिसके अंदर परमात्मा बिराजमान हैं, वो नाम गुरू की किर्पा से प्रापत होता है, गुरू की महर से प्रापत होता है, ऐसे नाम को मन के अंदर अगर हम बसा लें, उसका जब करके, सिमरन करके, भगती करके, उससे प्रेम करके, तो यू जानो के परमात्मा ही हमारे अंदर बस जाएंगे, परमात्मा की बाणी, गुरू की बाणी, परमात्मा सवरूप ही है, गुरू सवरूप ही है, बाणी गुरू, गुरू है बाणी, विच बाणी अम्रत सारे, गुर्बाणी कहे सेवक जनमाने, पयताफ्य गुरू निस्थ आरे परमात्मा, गुरू के हिर्दे में परगठ हो करके, नाम बाणी के माध्यम से, सिख तक, शिष्य तक, भगत तक पहुँचते हैं जैसे ही पहुँचते हैं सिख तक, तो सिख जो है, भगत जो है, परमात्म सवरूप ही हो जाता है जिना न विसरे नाम से किनेहया, पेद न जान हो मूल साई जेहया, जिन के पास परमात्मा के नाम का सिम्रन है नाम का ही आधार है जिन के पास सिमर सिमर नाम बारम बार, नानक जी का, यह आधार जीव का, जीवत्ल, परकाश, ग्यान तो ग्यान का आधार परमात्मा के नाम का सिम्रन है परमात्मा की बाणी है उस बाणी की याद में हमें हमेशा ही रहना है जैतन बाणी विसर जाए जियों पक्कारोगी विल लाए अगर बाणी हमारे जीवन में से निकल गए अगर हम बाणी को ही छोड़ बैठे भूल गए विसार गए तो पक्कार होगी कोड़ी हमेशा रहा ऐसा मारा जीवन जो है दुखदायक हो जाएगा जीवन में सुख ठहर नहीं पाएगा लेकिन चाहते हैं के सुख जीवन के अंदर सदा बना रहे तो सदा के सुख के लिए तो परमात्मा की बाणी गुरू की बाणी जो है हमारे हिर्दे में बसनी चाहिए और बाणी के अंदर इतनी शर्धा हो इतना विश्वास हो इतना प्रेम हो कि साक्षात परमात्मा गुरू ही हमें मिल रहे हैं फिर ये बाणी अक्षर मातर नहीं रह जाती चिन मातर ही नहीं रह जाती साधन मातर ही नहीं रह जाती मन्जिल होकर के मिलती है लक्ष होकर के मिलती है जीवन का लक्ष आत्मा परमात्मा की एकता का बोथ कि आत्मा परमात्मा से अलग नहीं है अर्थात परमात्मा हमसे अलग नहीं है हर जगए हर वकत हर एक में विराज मान लेकिन ये बोध कभी होगा जब बानी से जुड़े रहें गया अमरत वेले का उठना गुरू से जुड़ना परमात्मा से जुड़ना नाम बानी से जुड़ना बहुत महात्म रखता है अमरत वेला शास्त्रों में तो तीन से छे बजे का जो वकत है उसको अमरत वेला कहा गया है अब देखें के उस अमरत वेला को जिस समय के अमरत परमात्मा से वर्षा के रूप में प्रापत हो सकता है एक दो चार बूंद नहीं वर्षा अम्रत की वर्षा क्या उस वकत को हम संभाल रहे हैं अपने जीवन के अंदर कि उस वकत हम सोय हुए हैं अग्यान की नीद में संसार के चिंतन में या ऐसे शारीरिक नीद में उस अम्रत वेले को जब संभाल लेंगे तो हमारे मन में तड़प होगी परमात्मा को मिलने की परमात्मा के साखशाद दर्शन करने की वे तड़प पूरी होगी गुरु को मिलने से तो जिस वकत गुरु मिलेगा सही अमरत वेला वो होगा अमरत वेला जिस वेले जिस वकत अमरत ही अमरत हो ग्यान ही ग्यान हो वै अमरत वेला अमर करने का समय जनम और मौत से रहत का जो समय संसार में जितना समय है जनम और मौत के बीच में रखने वाला है लेकिन वै जो अमरत वेला होगा अमर समय होगा उसमें इस्थत हो करके ही हम जनम और मौत से रहत हो सकेंगे अर्था दुखों से रहत हो सकेंगे तो सुबे का जागना अमरत वेला गुरू को मिलना अमरत वेला गुरू की किर्पा के पात्र बन जाना गुरू की खुशी को प्रापत कर लेना अमरत वेला गुरू से नाम की दाथ प्रापत हो जाए नाम दिक्षा प्रापत हो जाए वै अमरत वेला जब नाम रसना पर जब नाम हिर्दे में ठीक नामी रूप से परगठ हो जाए वै अमरत वेला अर्थात नाम का सिमरन निरंतर जब हो जाए वै अमरत वेला ऐसे अमरत वेले को अमर करने वाले समय को ही गुरु साहिब गुरु गुबिन सिंग महाराज जी कह रहे हैं एक चित जेक छिन त्यायो काल पास के बीज नायो वो चिन बहुत थोड़ा समय है चिन कहते हैं बहुत थोड़े समय को अर्थात जहां समय का अभाव ही हो जाए अर्थात जहां हमारा मन ना भविश्य में जाए अर्थात भविश्य की चिंता ना करे आने वाला समय उसकी चिंता ना करे भूत काल जो समय वतीत हो चुका है उसकी चिंता ना करे जिस समय हमारा मन ना आगे ना पीछे दोनों सोच को छोड़ करके वर्तमान में इस्थत हो जाए वै अम्रत देला और वर्तमान के सिवा और कोई समय दारसल समय है ही नहीं वर्तमान समय ही एक समय है जब हम ग्यान को उपलब्द हो सकते हैं गुरू के रपास है बविश किसने जाना आने वाला समय यानि कल परसों फिर कभी किसी ने ने जाना हो, भविश जिसको भी मिलता है हम सब को मिलता है लेकिन मिलता जो है वर्तमान के रूप में है कल को हम कैसे पकड़ सकते हैं, कल हमे कैसे मिल सकता है, नहीं मिल सकता और आज तक किसी को कल मिला भी नहीं कल जिसको भी मिला वो आज के रूप में ही मिला यहीं हम छोड़ दें के कल भजन करेंगे फिर भजन करेंगे जब समय होगा फिर करेंगे अभी तो बच्चों की शादियां करनी है अभी तो कमाना है अभी तो संसार में मुझे इदर उदर जाना है नहीं तो परमात्मा नहीं मिल सकेगा परमात्मा को मिलने के लिए तो अभी में ही इस्थत होना होगा वर्तमान में ही इस्थत होना होगा हमारे मन को और वर्तमान इतना सूक्षम है इतना सूक्षम है कि वहाँ समय का अभाव होते ही मन गिर जाता है मन का तल्लक सिरफ समय से है जो समय बीच चुका है हमारा मन उससे जुड़ा रहता है तो मन खड़ा है संसार खड़ा है जो समय आने वाला है मन वहाँ जुड़ता रहता है तो संसार खड़ा है, मन खड़ा है तो जैसे ही वर्तमान में प्रिजेंट में हमारा मन टिकता है टिकेगा नाम से, टिकेगा जब से टिकेगा सिमरन से, टिकेगा गुरू किरपा से तो क्या उस तेम उकलब्दी होगी कि वर्तमान तो है ही नहीं अर्थात भूत और भविश इन दोनों की कलपना से रहत जैसे ही हम हो गए तो वर्तमान समय नहीं होगा वर्तमान प्रेजेंट अब जिस भी आना चाहते हैं हम चाह कर लेते हैं कि वो वस तू मुझे मिले तो अभी आने वाला समय है न मिले कुछ समय लगेगा उसको मिलने के लिए या उसको हम तक पहुँचने के लिए तो जैसे ही हमारे पास आएगी आते ही हमसे छूते ही हमसे एक होते ही भले इस तन से इन हाथों से इन आँखों से इन कान से नाक से किसी भी इंद्रिय के माध्यम से जैसे ही उवस्तों ने हमसे सपरश किया वो समय गुजर गया वो भुविश्य जो था भूतकाल हो गया वर्तमान रहा ही कहाँ वर्तमान वे समय है जहां समय है ही नहीं अकाल है एक ओंकार, सत नाम, करता पुरत, निर्पव, निर्वैर, अकाल मूरत जब करते हैं, पढ़ते हैं, याद है खूब रटन भी करते हैं लेकिन अकाल से हमारा मन फिर जंप मार करके काल में चला जाता है आगे वाला या पीछे वाला पर वहां टिकना था वहां इस्थत होना था वहीं ग्यान की उपलबदी थी वहीं ग्यान की प्राप्ती थी, अग्यान की नविर्ती थी जिस अग्यान की नविर्ती के लिए ग्यान की प्राप्ती के लिए आप पर मात्मा आज गुरुनानक महारजी का सबरूप को अख्यार करके नाम बानी के माध्यम से हम तक पहुँचे हैं उस बानी को सत्गुरु महाराजी की किर्पा से इस मन बुध्धी के माध्यम से थोड़े में ही भाई विचार करते हैं सोरट राग के अंदर सत्गुरु नानक देव महाराजी बक्षिश कर रहे हैं इस शबद को तीसरी तार के अंदर गाइन करना है एक ओंकार सत्गुर परसाद एक जो परमात्मा है परिपूरन व्यापक सत्गुरु की किर्पा से ही प्रापत होता है अर्थात उस प्रापत की प्रापती होनी गुरु उस परमात्मा को उस जोत को ऐसे नहीं प्रापत करवाते के वे हमें पहले प्रापत नहीं था पहले भी था अब भी है आगे भी होगा आद सच जुगाद सच हैपी सच नानक होसी पी सच जो हर वकत है जहां वकत नहीं है वहां भी है लेकिन उसका ग्यान हमें नहीं उस अग्यान की नविर्ती जो है अर्थात एक की प्रापती जो है वेक गुरु सहीब कहते हैं के सत गुरु की किर्पा से होती है जातिस भावां तद ही गावां गुरु सहीब गुरुनानक पात्शा अपनी पवित्तर रस्मा से मुबारक रस्मा से बक्षिश कर रहे हैं कि जो मैं परमात्मा को भा जाओं, मन्जूर हो जाओं, तो क्या होगा, तबी मैं उसका गीत गा सकूँगा, उसका गुण गायन निरंतर कर सकूँगा, लेकिन हम जो गुण गायन कर रहे हैं, कीरतन कर रहे हैं, ये भी सब एक माध्यम होगा, एक रास्ता होगा, एक साधन होगा, उस अनहद गीत को समझने का, उस अनहद गीत को पकड़ने का, उसका अनंद मानने का ये सब एक माध्यम बन जाएगा, तबी जब परमात्मा को भा जाएंगे परमात्मा की निगा में जब हम कबूल हो जाएंगे तबी हम जो गुन गाइन करते हैं किर्टन करते हैं सस्तं करते हैं पुस्तक बढ़ते हैं नाम जबते हैं तब इसका जो फल है ग्रान की प्राप्ति वे पर्मात्मा की किरपा बसे है जब पर्मात्मा आप देता है अर्थात ये जो साधन हम करते हैं सिमरन, सेवा, भगती, प्रेम, शुब करम इनके बदले में ग्यान को पाना, परमात्मा को पाना कोई हमारा हक नहीं है यहां जोर से नहीं कह सकते कि मैंने ये किया मैं भजन करता हूं, मैं बाणी पढ़ता हूं तो मुझे तुम क्यों नहीं मिल रहे, जोर से नहीं मिलने वाला जहां जोर का एहंकार तूटेगा तो सैज्जे ही परमात्मा अपने आप जो है जो इनसान दैवी गुन संपन होगा, सरव गुन संपन होगा जिसके हिर्दे में भगती, प्रेम, प्यार होगा परमात्मा अपनी धरम नीती को काईम रखते हुए खुद बखुद आ जाएंगे उनका दिल कोई पत्थर का दिल नहीं है परमात्मा का कि जो हमारी घालना को, जो हमारे प्यार को, जो हमारी तड़प को ठुकरा देंगे नहीं उनका दिल तो इतना नरम होता है कि उतना किसी भी जीव इंसान का हो ही नहीं सकता क्यों परमात्मा का दिल परमात्मा से अलग नहीं परमात्मा का संसार परमात्मा से अलग नहीं और अपने आपको किस से नहीं प्यार होता किसको नहीं प्यार होता हम सब को अपना आप प्यारा है ऐसे परमातमा को भी अपना आप प्यारा है भगत की पुकार को एकदम से सुनते हैं जो भी अरदास, बेंती, जोदड़ी हमारा सच्चा दिल करता है अरथात हमारा मन एक अगर हो करके करता है परमातमा एकदम से सुन लेते हैं उतनी जल्दी शाय दूसरे लोग ना सुन पाएं जिनको हम सुना करके अपनी प्यास को भुजाना चाहते हैं अगर परमात्मा को सुनाएं तो हम प्यास से नहीं रहेंगे पूरण प्रेम से आनंद से रस से भर जाएंगे त्रित अगाए रहे रिद्यंतर दोलनते अब चूके अखुट खजाना सतबुर दिया तोट नहीं रे मूपे ऐसा परमात्मा जो है फल्स अवरूप जो है वे खुदब खुदब आई भगतों के पास जग्यासूं के पास सिखों के पास अपने आप ही आ जाता है मान मेरे गुर बचनी निद्फाई गुरू सहब कहते हैं कि मेरे मन ने गुरू के बचनों द्वारा गुरू के शिक्षा द्वारा गुरू के किर्पा द्वारा निधी नाम खजाना नाम का खजाना नाम का रस भगती का रस प्रापत किया है तो गुरू की किर्पा गुरू के बचन से ही ये नाम का रस निधी रूप खजाना रूप जो मुझे मिला तो उससे क्या हुआ मेरा जो मन है सदा सच के अंदर समा गया तांते सच में रहा समाई मेरा मन नाम का जप नाम का सिमरन और सेवा में ऐसे निकला गुरू की दिखशा और गुरू के बचन से कि सदा के लिए वैस समा गया परमात्मा के अंदर सच के अंदर अब मन मन ही नहीं रहा अब ये संसारी मन नहीं रहा अब मन ऐसा नहीं रहा जिसके अंदर दुख हो जिसके अंदर चिंता हो जिसके अंदर तौखला हो जिसके अंदर कोई कमी हो गाट हो नहीं अब मन सच में मिलकर के सच सरूप ही हो गया मन तू जोत सरूप है अपना मूल बचान ऐसा जो मन गुरू की शिक्षा को प्रापत हुआ और अपने सब रूप में इस्थत हो गया है ये सब गुरू की किर्पा से गुरू के बचन से हुआ गुरू की साखी के ये शिक्षा गुरू का उपदेश गुरू का नाम अंदर हमारे हिड़दे के अंदर हमारी भामना के अंदर हमारी शर्धा के अंदर ऐसे जाग उठा ऐसे प्रजलित हो उठा के अंधकार वहां से दूर हो गया तो क्या हुआ प्रिमत हमारी बुद्धी के अंदर जो चैंचलता थी वो दूर हो गई वो त्यागी गई अब हमारा मन इधर उधर कहीं नहीं जाता सदैव परमात्मा के गुरू के चरणों में तिका रहता है इस्थर रहता है ये सब गुरू की किरपा है गुर साखी का उजियारा गुरू के शिक्षा से ही भाई हमारे अंदर परकाश हुआ है ग्यान हुआ है ता मिटिया सगल अंध्यारा तो इससे क्या हुआ हर तरह का जो अज्ञान था भरम था अंधकार था वैसब दूर हो गया ग्यान अंजन गुर्दिया अग्यान अंधेर बिनास हर किर्पाते संत पेटिया नानक मन परगास परमात्मा की किर्पा से संत गुरू का पूरण पुरश बरम ज्यानी का मिलाप और ऐसे गुरू के मिलने से दिक्षा प्रापत करने से अज्ञान की सब नविर्ति हो गई बुर चरनी मन लगा अब तो हमारा मन गुरू साहिब कहते हैं हमेशा ही गुरू के चरनों में लगा रहता है तान जम का मारग बगा तो जब मन गुरू के चरनों में सदा टिक गया ज्ञान को उपलब्द हो गया अपने सवरूप का बोध हो गया आत्मा पर्मात्मा की एक्ता का बोध हो गया तो जो जम के मार का डर था जो मौट थी जो जनम और मरन का चक्कर था 84 लाख जोनियों में आने जाने का वे सब दूर हो गया पैविच निर्पो पाया पर्मात्मा के भै नाम पर, सत्कार, प्यार जैसे ही पर्मात्मा का डर हमारे अंदर होगा तो क्या होगा जिन मन पाओ तिना मन पाओ हमारे मन की प्रीति हो जाएगी पर्मात्मा से यानि हमारे अंदर सत्कार हो रिगार्ड हो, रिस्पेक्ट हो पर्मात्मा के प्रती, गुरू के प्रती, बानी के प्रती क्याब करने से सब भै सब दुख डर दूर हो जाते हैं ऐसा निर्भो पर मात्मा हमें प्रापत हो गया तो क्या हुआ सहज सुभावक अपने आप अपने सवरूप के अंदर मेरा जो मन था वैं इस्थर हो गया पानत नानक बूजय को भीचारी साहिब कह रहे हैं कि कोई विरला ही है जो इस बात को बूजता है अर्थात जानता है अपने सब रूप को अपने अंदर चेतना को अर्थात अपने मालिक से एक मेख होकर के रहने वाला कोई ही इंसान है इस जग में करनी सारे तो गुरु साहिब कहते हैं कि इस जगत के अंदर इस संसार के अंदर जो करनी है शुब करनी है निशकाम सेवा और भगती करनी है प्रेम करना है यही एक सार वस्तू है यही एक निचोड है यही एक सिधान्त है यही एक स्रेष्ट बात है कि शुब करनी हो और नाम सिमरन हो नामा कहाट लोचना मुखत एराम समाल हाथ पाऊं कर काम सब चीत निरन जनना हमारा तन, मन, धन, संसार का जो भी ये हिसा है संसार के समर्पन हो संसार के कारियों में लग जाए और हमारा अंदर जो मन है, तवज्जो है, ध्यान है गुरु शबस से एक हो जाए तो ये करणी जो है, गुरु साहिब कहते हैं कि स्थ्रेष्ट है ऐसे जो करणी हमारी अगर हो गई कतनी नहीं केवल कहना मातर नहीं केवल कानों से सुन लेना और जीवन में ना लाना ये नहीं जब हमारा जीवन सुन करके उस बात को मान लेगा सुनया मन्या मन की तापाओ अंतर गत तीरत मलनाओ तो अंदर बाहर सारा जो ये शरीर है स्थूल सूक्षम जो शरीर है मन बुद्धी अंताकरन सहत जो ये शरीर है ये सारा ही पवित्र हो जाएगा तब ही उस इंसान की कीरती होगी जस होगा उसको लोग धन्य धन्य कहेंगे जिनका तन और मन पवित्र हो जाता है वही दारसल धन्यता के युग्य है उसी का आना उसी का मनुष्य जीवन पाना जो है सफल है जिसके जीवन में करनी है तो हमारे जीवन में करनी होनी चाहिए गुरु साथ क्या कह रहे हैं वे हम कर रहे हैं के नहीं बस उसमें पढ़ाई लिखाई इन बातों का कोई तल्लक नहीं बुद्धी का कोई तल्लक नहीं जो प्राणी गोबिंदतियाव है पढ़िया अनपढ़िया परमगत पागा है पढ़ने मात्र से तो क्या होगा कि मन बुद्धि इनका जो विशे है उसी कोई प्रापत होएंगे लेकिन जब नाम से ध्यान जुड़ जाएगा नाम से मन जुड़ जाएगा गुरु दीक्षा से मन जुड़ जाएगा गुरु चरणों से मन जुड़ जाएगा तो मन किसके विशे है उस बात का बोध हो जाएगा सारा संसार मन के विशे है मन से ध्यान से ही हमें संसार का ग्यान हो रहा है लेकिन मन किसके विशे है मन का ग्यान किसको हो रहा है मन जो हरकत कर रहा है संकलब विकलब उठा रहा है वे ज्ञान किसको हो रहा है वो परमात्मा है जोए हो जानो सोए हो नाही जो तुम जान रहे हो मन बुद्धी इंद्रियों के माध्यम से वे रहने वाला नहीं है वे सदा इस्थर नहीं है उससे सुख की प्राप्ति नहीं है जोए हो जानो सोए हो नाही जानन हारे को बल जाओ जो जानने वाला है जो ग्यान सरूप है जिसे खुद का भी ग्यान है और मन के द्वारा आगे वस्तूओं पदार्थों भोगों का भी ग्यान हो रहा है उस पर बले हार जाओ वो परमात्मा है जाननहार प्रभू परवीन बाहर पेखना काहू पीन बाहर की किसी बंतर से जिसमें मन है जिसमें मन की सत्ता है परमात्मा खुश नहीं होगा जब तक मन विसमाद में नहीं जाता मन अमनी नहीं हो जाता परमात्मा की प्राप्ती नहीं होगी तो मन को ले करना है नाम से जुड़के सेवा से रत होकर सेवा से प्रिति को पागर तो जैसे ही मन ले हो जाएगा उस ले के साक्षित तुम होगे उस ले को भी तुमने जाना आज मन ले नहीं आज मन चिंतातुर है आज मन व्याकुल है आज मन इदर उदर जा रहा है उसको भी जान तुम रहे हो लेकिन उस बात का ग्यान नहीं तो जैसे ही मन नाम और सेवा से ले हो जाएगा उस बात का बोध हो जाएगा कि इस ले को भी इस त्रिप्टी को भी तुमने ही जाना तुमने ही देखा दाना बिना साई मेंडा नानक सार ना जाना तेरी जो देख रहा है जो जान रहा है जो ग्यान सवरूब है वह हमारा मालिक है वही जीवन का लक्ष है उसे इस मनुष्य जीवन में ही पाना है ऐसी करनी अगर जीवन में है तो माराज कहते हैं उसकी कीरती है उसका जस है उसको लोग यहां भी धन्य धन्य कहते हैं आगे परमात्मा के दरबार में भी कोई धन कबीर कहता है कोई धन रवधास कहता है कोई धन नामदेव कहता है कोई धन गुरुनान कहता है कि उनकी करनी थी उनका जीवन था तो गुरु किर्पा से जीवन बदल जाना चाहिए रथा दृष्टी बदल जानी चाहिए संसाराकार से ब्रमाकार की उकलबदी हो जानी चाहिए फिर धन्यता योग है वे इंसान तान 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 जने आया जिस पर साद सब जगत राया जन आमन का यह सुआओ जन के संग चित आवे नाओ आप मुकत करे संसार नानक तिस जन को सदा नमस्कार उसकी कीर्पी है जो करणी वाला इंसान है पर यह जो कीर्पी हुई जिस करणी से जिस निशकाम प्रेम भरी सेवा और सिमरन से तो मारज कहते हैं कि वो परमात्मा आप ही उसको आकर के मिला है अब परमात्मा ऐसे जन से भाई अलग नहीं है हर हर जन दोए एक हैं दिद चार कछना हैं जलते उपई तरंग जिओं जल ही बिखै समा है ऐसा जन परमात्मा का सबरूप ही हो जाता है उसका एहे लोक सुपिये पर लोक सुहेले नानक हर प्रवया पैमेले बोलो सतनाम शिरिवाहे पनतनानक भुजय को वीचारी इस जग में करनी सारी करनी कीरत होई जाहा पे मिल्या सोई झाल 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 झाल